नागोर हत्यकान को लेकर बड़ा परदाफाश हुआ है संदीप शेटी उर्फ संदीप बिश्णोई नाम के गैंग्स्टर के हत्या के जिम्मेदारी बंबीहा गैंग ने ली है नागोर हत्यकान में ये बड़ा परदाफाश है बंबीहा गैंग ने पूरी जिम्मेदारी ली है आपको बता दें बड़ा परदाफाश यहां पर हुआ है सोशल मीडिया के जरीए परदाफाश हुआ है जहां पर बंबीहा गैंग ने इस पूरे हत्यकान की जिम्मेदारी ली है और इस हत्या के बाद बकाइदा एक फेस्बुक पोस्ट भी उनकी ओर से किया गया और मुसे वाला हत्याकान की के बाद लॉरेंस और गोल्डी बराड गैंग पर पहला पलटवार हुआ है लॉरेंस गैंग के संदीब बिश्णोई की नागार कोट के बाहर गोली मार कर हत्या कर दी गई जिसके बाद कॉशल चौधरी और बंबिः गैंग का फेस्बुक पोस्ट सामने आया पोस्ट में लिखा गया जिस संदीब बिश्णोई का मर्डर हुआ उसकी जिम्हधारी हम कॉशल चौधरी लेते हैं खुलिया के अधार पर बदमासों की धर पकड़ के प्रियास प्ररम कर दिये गए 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 जिस बंबीहा गांग ने संदीब बिश्णोई की हत्या के जिमिदारी ली वो लॉरेंस और गोल्डी बराड गांग का विरोधी गांग माना जाता है अभी हाली में कौशल चौधरी और बंबिहा गैंग के लीडर देविंदर के ठेकानू पर निया ने रेड की थी और कौशल चौधरी और देविंदर पर दिल्ली पुलिस और निया ने यूए पीए के तहत फाइयार दर्स किया था अब इसी गैंग ने संदीब बिश्णोई की हत्या की जिम्यदारी ली बताया गया कि राजिस्तान की नागौर में गैंग्स्टर संदीब बिश्णोई को तब गोली मारी गई जब उसे पेशी के लिए कोट लाया गया था कोट के बाहर उस पर कई राउंड फारिंग हुई इसका वीडियो वहां लगे से स्टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गया सामने आए वीडियो में गैंग्स्टर संदीब शेटी कुछ लोगों के साथ कोट के बाहर सड़क पर पैदल चलता दिखाई दिया लेकिन तभी पीछे से दौड कर आए दो बदमाशू ने उस पर ताबर तोड फारिंग शुरू कर दी जिसके बाद वो वहीं जमीन पर गिर गया इस दौरान पहले फारिंग करने वाला बदमाश वहां से भाग निकला लेकिन उसका दूसरा साथी नीचे गिरे गैंग्स्टर संदीब पर ताबर तोड गोलियां बरसाता रहा फारिंग के दौरान वहां आफरा तफ्री का महौल बन गया और लोग बदमाशू के डर से इधर उदर भागते हुए दिखाई दिया हाला कि कुछ लोगों ने फारिंग करने वाले बदमाशू को पकरने की पूरी कोशश भी की लेकिन वो हवा में बंदूक लेराते हुए वहां से भाग निकले बदमाशों के भागने का एक वीडियो भी सामने आया जिसमें उनके दूसरे साथी मोटर साइकल से उनका अंतिजार करते हुए नजर आये फारिंग के बाद मौके से फरार हुए बदमाश मोटर साइकल पर बैठ कर वहां से निकल गए गटना के बाद पुलिस ने मौके से कार्टूस के दस खोखे बरामत खिये हाला कि पुलिस पूरे इलाके में नाकाबंदी कर उनकी तलाश कर रही है बता जा रहा है कि संदीब शेटी नागवर के एक हत्याकांड में गिरफतार हुआ था लेकिन बाद में उसे जमानत मिल गई थी पर इस बार जैसे ही कोट में पेशी हुई कुछ बदमाशु ने उसे मौत की घाट उतार दिया गैंग्स्टर संदीब शेटी नागवर कोर्ट में पेशी से लौट रहा था तब ही उस पर फारिंग की गई इसके बाद उसे अस्पिताल पहुचाया गया लेकिन उसकी मौत हो गई यही नहीं संदीब के साथ उसके तीन और साथियों को भी गोली लगी जुन में दो की हालत गंभीर बताई जा रही है बदमाशो के फारिंग में एक वकील भी घायल हो गया इस गटना को अभी बड़े गैंग बॉर्स से जोड़ कर देखा ही जा रहा था जबकि घटना के कुछ घंटे बाद ही बंबीहा गैंग ने घटना की पूरी जिम्मेदारी ही